अब प्रदेश की योगी सरकार को विधानसभा से पारित विधेयकों को विधान परिषद से पास करवाने में विपक्ष की अड़चनों का सामना नहीं करना पड़ेगा। जल्द ही विधानसभा की तरह ही विधान परिषद में भी भाजपा का प्रचंड बहुमत होगा। हालाँकि इस वक्त भी उच्च सदन में भाजपा सबसे बड़ा दल है। विधान परिषद की स्थानीय निकाय प्राधिकार क्षेत्र की 36 सीटों में से 27 सीटों पर उस दिन होने वाली मतगणना में अगर भाजपा 80 फ़ीसदी सीटें जीत लेती है, तब करीब चार दशक बाद ऐसा मौका होगा जब प्रदेश में सत्तारूढ़ दल का विधानसभा के अलावा विधान परिषद में भी पूर्ण बहुमत होगा। अगर ऐसा हुआ तो फिर सत्तारूढ़ भाजपा को विधानसभा से कोई भी विधेयक पारित करवाने के बाद विधान परिषद में विपक्ष की अड़चनों का सामना नहीं करना पड़ेगा। स्थानीय प्राधिकार क्षेत्र की इन 36 सीटों में से भाजपा 9 सीटें पहले ही निर्विरोध जीत चुकी है और इस वक्त भी विधान परिषद में भाजपा सबसे बड़ा दल है। उसके सदस्यों की इस वक्त उच्च सदन में कुल संख्या 35 है। जानकारों के अनुसार 1990 से पहले कांग्रेस प्रदेश विधान मंडल के दोनों सदनों में सबसे बड़ा दल हुआ करता था। इसके बाद 2003 और 2007 में बसपा के शासनकाल में इस पार्टी के सर्वाधिक सदस्य विधान परिषद में होते थे। फिर 2012 से 2020 के पहले तक समाजवादी पार्टी का बहुमत हुआ करता था। आमतौर पर स्थानीय निकाय प्राधिकार क्षेत्र के इस चुनाव में सत्ता पक्ष का ही बोलबाला रहता है। 2004 में मुलायम सिंह यादव के मुख्यमंत्री काल में इन चुनावों में सपा ने 36 में से 24 सीटें जीती थी। इसके बाद 2010 में प्रदेश में मायावती के शासनकाल में हुए चुनाव में बसपा ने 36 में से 34 सीटों पर कब्जा किया। 2016 में अखिलेश यादव की अगुवाई में सपा की सरकार बनी तो विधान परिषद स्थानीय निकाय प्राधिकार क्षेत्र के चुनाव हुए तो सपा ने 36 में से 31 सीटें जीती। वहीं 2017 में जब प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में भाजपा की सरकार बनी तो उस समय भी सपा विधान परिषद में सबसे बड़ा दल हुआ करती थी। मगर उसके बाद विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र, शिक्षक स्नातक क्षेत्र के चुनाव हुए और विधान परिषद इन चुनावों में सपा से आगे निकलती रही। उच्च सदन में सपा के सदस्यों का कार्यकाल पूरा होता रहा। कई सदस्यों ने इस्तीफे भी दिए। 2017 में विधान परिषद में स्वयं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, डॉक्टर दिनेश शर्मा, तत्कालीन भाजपा प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह, तत्कालीन अल्पसंख्यक कल्याण राज्य मंत्री मोहसिन रजा सदस्य बने। अब अप्रैल व मई महीने में विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए गए सपा के कुल छह सदस्यों का कार्यकाल पूरा हो रहा है। इनमें अप्रैल में अंत में सपा के मधुकर जेटली, बलवंत सिंह रामूवालिया और जाहिद हुसैन उर्फ वसीम बरेलवी और मई में सपा के ही राज्यपाल कश्यप, संजय लाठर और अरविंद सिंह का कार्यकाल खत्म हो रहा है। जाहिर है इन सीटों पर अब भाजपा के ही सदस्य मनोनीत होंगे। इससे परिषद में भाजपा की सदस्य संख्या और बढ़ेगी। ऐसे में दोस्तों, क्या कहना है आपका इस खबर पर जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।